तो हम आप लोग को कुछ दिखाना चाहेंगे। जैसा कि देख पा रहे हैं हमारे पास इतना सारा bearing है, ये देखिए जैसा कि आप देख पा रहे हैं। आपका 100% है कि फ़ायदा ही होगा, मेरा इसका फुल गारंटी है, क्योंकि हम एक साइकिल मैकेनिक है और हम चाहते हैं कि आप लोग का ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो सके। हेलो गाइस, आपका स्वागत है हमारा यूट्यूब चैनल RAJU G में। सो गाइस, अगर आप तक ये वीडियो पहुंचा है और आप क्लिक करके वीडियो के अंदर में आए हैं और अभी आप ये वीडियो को देख रहे हैं, तो हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे वीडियो को थोड़ा सा ज़रूर देखें आगे तक, तभी आप अच्छे से समझ पाएंगे और जान पाएंगे। क्योंकि गाइस जो भी चीज़ हम साइकिल के रिलेटेड में बताते हैं वो सही इन्फॉर्मेशन और सही जानकारी रहता है, क्योंकि हम एक साइकिल मैकेनिक है और हम चाहते हैं कि आप लोग का ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो सके। तो गाइस जैसा कि देख पा रहे हैं हमारे पास एक देसी 20 इंच का साइकिल, एक हमारे पास रेंजर साइकिल है MTB बेसिक मॉडल का। तो ये दोनों ही साइकिल में हम अच्छे से bearing फिट किए हुए हैं, फ्रंट व्हील हो या फिर रियर व्हील हो, तो दोनों में ही हम bearing फिट किए हुए हैं और बॉटम ब्रैकेट में फिट किए हुए हैं। तो ये साइकिल नहीं है, वो अलग साइकिल है, तो उस पर हम ऑलरेडी डेडिकेट वीडियो बना चुके हैं कि साइकिल के बॉटम ब्रैकेट में किस तरह से आप bearing फिट कर सके, या फिर देसी 20 इंच का साइकिल हो, MTB रेंजर साइकिल हो, व्हील में किस तरह से आप bearing फिट कर सके, वो सब वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मोर पर क्लिक करें, डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाएगा, वहां से आप वो सब वीडियो को देख सकते हैं। लेकिन गाइस एक मिनट यहाँ तक वीडियो को देखें तो थोड़ा सा और आगे देख ले, आपका 100% है कि फ़ायदा ही होगा, मेरा इसका फुल गारंटी है। क्योंकि गाइस हम आपको जैसा कि बताया, हम एक साइकिल मैकेनिक है, सही इन्फॉर्मेशन सही जानकारी देते हैं। तो हम आप लोग को कुछ दिखाना चाहेंगे। जैसा कि देख पा रहे हैं हमारे पास इतना सारा bearing है, ये देखिए जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो चलिए ये कौन सा bearing है और कौन सा bearing आपको अपना साइकिल में लगाना चाहिए, किस कंपनी का आएगा, उसका प्राइस क्या आएगा, सारा चीज़ हम आप लोग को इस वीडियो में क्लियर करेंगे। क्योंकि हमारे ऐसे डियर सब्सक्राइबर हैं जो कि हमें कमेंट किए हैं कि RAJU G कौन सा bearing साइकिल में लगाना सबसे ज़्यादा बेस्ट रहेगा, bearing का साइज क्या आएगा, उसका प्राइस क्या आएगा। तो इस वीडियो में हम सारा चीज़ आप लोग को क्लियर करेंगे। Bearing का जो साइज होता है वो हम हर एक वीडियो में बताते हुए आए हैं और बताते हुए रहते हैं। तो bearing का जो साइज होता है, जो साइकिल में ईजिली फिट हो जाता है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता, तो bearing का साइज होता है 6000 साइज। लेकिन इसका प्राइस क्या जाएगा, एक्जैक्टली इसका प्राइस क्या है और कैसे आप कहाँ से खरीद सकते हैं और अपना साइकिल में किस तरह से फिट कर सकते हैं। तो चलिए आप लोग को bearing बताते हैं। तो किस कंपनी का bearing साइकिल में लगाना चाहिए जो कि लॉन्ग लास्ट तक चलेगा। अगर आप लोड भी साइकिल में चलाते हैं, यानी अधिकतर लोड लेकर के भी साइकिल को चलाते हैं, तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा bearing में, जैसे बॉल bearing में होता है। किस कंपनी का bearing लगाना चाहिए साइकिल का व्हील में, तो जैसा कि देख पा रहे हैं सारा bearing हम निकाल लिए हैं। तो एक bearing आपका ये आ जाता है जैसा कि आप देख पा रहे हैं, और एक bearing आपका ये आ जाता है, और एक bearing ये आ जाता है आपका, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। किस कंपनी का bearing लगाना सबसे ज़्यादा बेस्ट रहेगा और प्राइस क्या आएगा, जो कि लॉन्ग लास्ट तक चलेगा। अधिकतर से अधिकतर अगर आप लोड लेकर के भी साइकिल को चलाते हैं तो फिर भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा bearing में।
तो उससे पहले हम आप लोग से छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, ज़्यादा नहीं है। अगर आप हमारे चैनल में न्यू आए, नॉलेज वीडियो हमेशा देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर दे, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके अदर दोस्तों को शेयर करें, क्योंकि जिस तरह से वीडियो आपका काम आएगा उस तरह से अदर का भी आएगा। हम आप लोग के लिए बहुत ही मेहनत से वीडियो को बनाते हैं, तो बस इसीलिए आप लोग को बोलते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर दे और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर करें। तो ये जो फर्स्ट कंपनी आप देख रहे हैं, ये कंपनी आप लोग, ठीक है, तो ये कंपनी हम बताना चाहेंगे ये आपका चाइना कंपनी है, ठीक है। ये चाइना कंपनी का ये आपका bearing है, ये किसी भी कंपनी में आ जाता है, चाइना का कोई भी सामान रहता है। तो ये bearing खोल के हम आप लोग को सबसे पहले दिखाते हैं। ये देखिए, जैसा कि देख पा रहे हैं bearing हम खोल रहे हैं, तो अनबॉक्स कर रहे हैं, सॉरी। ये देखिए bearing बाहर आ गया है, तो फुल पैकेट में है। तो चलिए bearing को बाहर निकालते हैं प्लास्टिक का पैकेट से। ये देखिए bearing आपका बाहर आ चुका है और ये देखिए इसमें आपका कुछ भी लिखा हुआ नहीं है, एकदम प्लेन है जैसा कि देख पा रहे हैं। तो ये bearing को हम हाथ में रखते हैं। एक bearing हमारे पास है HCH का, जैसा कि देख पा रहे हैं। तो ये bearing को भी हम खोलते हैं और पैकेट से बाहर निकालते हैं। तो ये देखिए इसे भी पैकेट से बाहर निकाले तो देखिए इसमें आपका जो है bearing का साइज लिखा हुआ है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ये देखिए 6000 साइज इसमें bearing का लिखा हुआ है और इसमें आपका लिखा हुआ भी है HCH का। और एक bearing हम आप लोग को दिखाते हैं, ये देखिए ये है आपका NBC company का। ये देखिए NBC company का है bearing, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। इसका प्राइस भी देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है एक सौ उनचालीस रुपया, यानी वन हंड्रेड थर्टी नाइन रुपीज़। तो चलिए bearing को भी बाहर निकालते हैं। तो ये देखिए जैसा कि आप bearing देख पा रहे हैं, तो तीनों bearing आप देखिए सबसे पहले, जैसा कि तीनों bearing आप देख पा रहे हैं, इसमें देखिए इसमें भी आपका 6000 साइज लिखा हुआ है NBC company का, इसमें इंडिया लिखा हुआ है, मेड इन इंडिया। और यहाँ पर ये देखिए आपका NBC company भी लिखा हुआ है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ये देखिए आप देखिए तीनों bearing का हम आप लोग को डिफरेंस दिखाते हैं। ये चाइना वाला bearing हो गया, ठीक है, ये आपका HCH company का bearing हो गया, ये आपका NBC company का bearing हो गया। तो बताना चाहेंगे ये तीनों bearing में से सबसे हाई bearing जो आता है ये आपका NBC company का आता है। ये सबसे ज़्यादा हैवी bearing होता है NBC company का। अगर आप अपना साइकिल में लोड लेकर के चलते हैं और आप सोच रहे हैं कि हम अपना साइकिल में bearing फिट करें, तो आपको NBC company का bearing फिट करना है, जो कि लॉन्ग लास्ट तक चलने वाला होता है और बहुत ही ज़्यादा हैवी bearing होता है। जैसा कि आपका सामने में रिजल्ट है, हम प्रैक्टिकल आप लोग को दिखा रहे हैं। ये bearing का जो चौड़ाई आप देख पा रहे हैं सामने का, और ये bearing का चौड़ाई देख पा रहे हैं कितना ज़्यादा हैवी लग रहा है देखने में। और ये bearing का देखिए China bearing का, यानी ये आपका जो है लो में आ जाता है, ये मीडियम में आ जाता है, ये हाई में आ जाता है। NBC जो कंपनी होता है गाइस bearing में बहुत ही ज़्यादा बेस्ट होता है, लॉन्ग लास्ट तक चलने वाला होता है और हैवी bearing होता है। तो कभी भी अगर आप अपना साइकिल में bearing लगाना चाहते हैं तो NBC company का लगाएं। इसका कॉस्ट थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा गाइस, लेकिन हम आप लोग को इस सब का प्राइस बताते हैं। तो ये जैसा कि NBC company का bearing का प्राइस आप देखें, इसमें पैकेट में लिखा हुआ गाइस एक सौ चालीस रुपया। तो ऐसे अगर आप साइकिल बाइक शॉप से खरीदते हैं तो ये आपका एक सौ रुपया तक आराम से मिल जाएगा। सौ रुपया या फिर एक सौ बीस रुपया का अंडर में आपका bearing मिल जाएगा, या फिर जो प्राइस है वही आपको लगेगा ये bearing का एनबीसी कंपनी का। लेकिन HCH कंपनी का जो bearing है गाइस, ये आपका पचास रुपया में कोई भी बाइक शॉप में आसानी से मिल जाएगा। पचास रुपया इसका जो है जेन्युइन रेट है। इसका अलावा अगर आप होलसेलर में जाते हैं, अगर आप बारह पीस लेते हैं तो बारह पीस का आपको एक पीस bearing का प्राइस पड़ेगा तीस से पैंतीस रुपया, चालीस रुपया भी पड़ सकता है। उसके बाद गाइस अगर आप ये लोकल कंपनी का bearing लेते हैं, चाइना कंपनी का, तो इसका अगर हम प्राइस का बात करेंगे गाइस तो आपको बीस से पच्चीस रुपये का अंदर में होलसेलर रेट में मिलेगा। नहीं तो गाइस अगर आप ऐसे रिटेलर में लेते हैं तो अगर आप एक पीस दो पीस लेते हैं तो उसका आपको प्राइस पड़ जाएगा गाइस ये bearing का आपको आ जाएगा तीस से पैंतीस रुपये के अंदर में। लेकिन गाइस ये जो HCH कंपनी का bearing है आपका पचास रुपये ही पड़ेगा। बाइक शॉप में ये सभी bearing आपको आसानी से मिल जाएगा। अगर आपको एनबीसी कंपनी का नहीं मिलता है तो जहाँ पर एक्चुअली bearing ही बिकता है वो शॉप में जाना है, आपको bearing ये वाला मिल जाएगा एनबीसी कंपनी का, जो कि सबसे ज़्यादा बेस्ट होता है। और इसका जो साइज आप देख पा रहे हैं छः हज़ार साइज का आपको लेना है, ठीक है। ये देखिए एक बार हम आप लोग को अच्छे से दिखा देते हैं, जैसा कि देख पा रहे हैं, ठीक है, छः हज़ार साइज का ही bearing लेना है। अगर आपके पास किसी भी कैटेगरी का कैसा भी साइकिल हो गाइस, अगर आप bearing फिट करना चाहते हैं तो ईजिली फिट हो जाएगा। हमारे वो सब वीडियो को देख ले, डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, आसानी से आप bearing फिट कर सकते हैं। अगर नहीं कर सकते हैं तो मैकेनिक का हेल्प लेना है, अगर मैकेनिक जानेंगे तो फिट कर देंगे, अगर नहीं जानेंगे तो हमारे वीडियो को दिखा दें मैकेनिक को थोड़ा सा समय दे करके, आसानी से आपका साइकिल में bearing फिट कर देंगे। और साइकिल में bearing फिट करने के बाद साइकिल का चाल बहुत ही ज़्यादा स्मूथ और फाइन हो जाएगा और बहुत ही ज़्यादा बेस्ट आपका साइकिल चलेगा और कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट नॉलेजेबल वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें। जय हिंद, जय Bharat. Like share and subscribe जरूर करें।